ओम शांति। यह बाबा की सेवा के लिए नया चैनल चालू किया है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम शांति।
ओम शांति। गुड मॉर्निंग। 24 मार्च 2022 मीठे मीठे बाबा की मीठी मीठी मुरली का मनन हम मीठे मीठे बच्चों के लिए। हम सब बच्चे बाप दादा के साथ बैठकर इस मुरली का मनन करते हैं। बाप दादा सामने संदली पर बैठे हैं और हम सब बच्चे बाप दादा के सामने बैठे हैं। बाप दादा दृष्टि दे रहे हैं और वरदानों से भरपूर कर रहे हैं। बाबा बोले, aaj ki murli से क्या शिक्षाएं ली? मीठे बाबा, आज आपने हमें बहुत प्यारी प्यारी शिक्षाएं दी। बाबा, आज आपने मीठे बच्चे में ही बता दिया कि मीठे बच्चे एकांत में बैठ पढ़ाई करो तो धारणा बहुत अच्छी होगी। सवेरे सवेरे उठकर विचार सागर मंथन करने की आदत डालो। जब से संगम युग पर स्वयं शिव बाबा ब्रह्मा तन में आकर हम बच्चों को आदि मध्य अंत का राज बताते हैं और कितना क्लियर कहते हैं कि बच्चे, जो ये पढ़ाई है ना, दुनिया में भी जब बच्चे पढ़ते थे ना तो माँ-बाप कहते थे कि बच्चे अकेले में बैठ के पढ़ो, जितना याद करोगे अकेले में, और सवेरे सवेरे उठकर बुद्धि फ्रेश होती है तो उस समय पढ़ोगे तो ज़्यादा याद होगा, ज़्यादा बुद्धि में बैठेगा और वो लंबे समय तक याद रहेगा। तो ऐसे बाबा आप भी यहाँ कह रहे हैं कि बच्चे एकांत में बैठकर पढ़ाई करो तो धारणा बहुत अच्छी होगी। तो मैं आत्मा कितना एकांत में बैठ के बाबा की मुरली पढ़ती हूँ और उसका मनन करती हूँ। पढ़ने का मतलब ये नहीं कि पढ़ना ही पढ़ना है, उस मुरली को पढ़ने के बाद मैंने अपने अंदर धारणा कितनी की उसकी, जो जो मुरली में आया उसमें से मैंने कितने पॉइंट अपने अंदर धारण किए हैं जो आज मैं उन पॉइंटों के हिसाब से चल रही हूं। मेरा कर्म, जो मैंने मुरली पढ़ी, जो मुरली के अंदर पॉइंट था, उस हिसाब से मेरे कर्म हैं। तब मैं समझूंगी कि मैंने मुरली को अपने अंदर धारण किया है। मुरली जो मेरे जीवन को मोड़ने वाली है।
तो कितनी पढ़ाई कर रही हूँ, मुरली पढ़ना, फिर उसका मनन करना, फिर योग करना, बाबा की जो श्रीमत है सारा दिन ट्रैफिक कंट्रोल करना, तो कितना कर रही हूँ। और सबसे अच्छा टाइम बाबा ने बताया अमृत वेले का, सवेरे सवेरे उठकर विचार सागर मंथन करना। तो मैं आत्मा सवेरे सवेरे उठकर बाबा से कितना विचार सागर मंथन करती हूँ। ये पक्की आदत हो जाए, एक तरह का ऐसा चक्र चले कि सवेरे होते ही अपने आप मेरी नींद खुल जाए, अपने आप बाबा की याद आए और अपने आप मैं बाबा के साथ मुरली का मंथन कर रही हूँ, चक्र चला रही हूँ, सुदर्शन चक्र चला रही हूँ, चारों धाम की यात्रा कर रही हूँ, बाबा के साथ परम धाम में मैं अपने विकर्मों का विनाश कर रही हूँ, सूक्ष्म वतन में मैं बाबा के साथ मिलकर सारे विश्व को साकाश दे रही हूँ। ये सारा चक्र ऑटोमेटिक चलता रहे। अमृत वेले से उठते ही ये कार्य हो जाए। पहले अपनी बैटरी पूरी चार्ज करनी है, मैं अपनी बैटरी पूरी चार्ज करूंगी तभी तो मैं दूसरों को भी बाबा के बारे में बता सकूंगी, सबका कल्याण कर सकूंगी। फिर बाबा आज आपने प्रश्न में पूछा कि फुल पास होना है तो कौन से ख्याल आने चाहिए और कौन से नहीं आने चाहिए। दुनिया में भी जिनको रहता था ना कि मुझे मेरिट में आना है, मुझे बहुत अच्छे नंबर लेने हैं, फर्स्ट डिवीजन में आना है, जो मेरा नाम सबसे पहले हो, तो वो रात दिन पढ़ाई करते थे। वो ये टाइम नहीं देखते थे कि मुझे अभी दो घंटे पढ़ना, रात रात को जाग कर पूरी रात पढ़ाई करते थे। तो यहाँ भी बाबा ने यही कहा है कि अगर फुल पास होना तो सदा यही ख्याल रखें कि हम दिन रात खूब मेहनत करके पढ़ना है। तो मैं आत्मा कितना पढ़ती हूँ, रात को, दिन को, शाम को, सारा दिन कितनी पढ़ाई करती हूँ। मुझे इतनी वो है कि मुझे फर्स्ट नंबर में आना है, सतयुग में मुझे श्री कृष्ण के साथ आना है, तो उसके लिए मुझे अभी बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। और वो मेहनत देखा जाए तो कुछ भी नहीं है, करना क्या है, फॉलो फादर, स्टेप पर स्टेप करना, जो ब्रह्मा बाबा ने किया वो मुझे करना, तो मैं सतयुग में आ जाऊंगा। तो जितना मैं बाबा की याद में दिन रात मेहनत करूंगी तो उतनी मेरी क्या होगी, अवस्था भी ऊंची बनेगी। तभी तो हम बाबा के दिल पे बैठेंगे। बाबा के दिल तक पर कब बैठेंगे? जब मैं संगम पर बाबा की पूरी पूरी श्रीमत पर चलकर और खूब दिन रात मेहनत कर रही हूँ कि मुझे बाप समान बनना ही बनना है और नींद को भी जीतने वाला बनना है। जब नींद को जीतेंगे जब ही तो रात को जाग के हम योग कर सकेंगे, पढ़ाई पढ़ सकेंगे। और बाबा ने कहा खुशी में भी रहना है। सबसे बड़ी खुराक क्या है? खुशी जैसी कोई खुराक नहीं। तो सारा दिन खुशी में रह के मैं बाबा की याद में खूब पढ़ाई करूं, खूब मेहनत करूं। बाबा ने कहा बाकी ये ख्याल कभी नहीं करने चाहिए कि ड्रामा में वह नसीब में होगा। कई सोचते हैं ना, बाबा ने तो कह दिया जो कल्प पहले आए थे वही आएंगे, तो यही सोच लेते हैं जो कल पहले होगा होगा तो वो अब हो जाएगा। बाबा ने कहा ऐसा नहीं, पहले पुरुषार्थ है, ड्रामा बाद में बनता है।
कभी भी ये नहीं सोचना कि जो होगा वो हो जाएगा, नहीं, पहले अपनी तरफ से मेहनत करनी है। मेहनत का फल ही कहते हैं ना मीठा होता है। तो मैं आत्मा कितनी मेहनत कर रही हूँ, कभी ख्याल में नहीं आना चाहिए कि जो नसीब में होगा मिल जाएगा। जो मेहनत करेंगे तो उसका फल जरूर मिलेगा। बाबा ने कहा ये जो ख्याल करते हैं ना जो नसीब में होगा जाओ, ये अलबेलापन बना देता है। तो मुझे कभी भी अलबेलेपन में नहीं आना, मैं सदा बाबा की याद में रहकर बाबा का दिन रात याद करके फर्स्ट नंबर में मुझे आना है। फिर गीत चला, तुम्हें पाके हमने जहां पा लिया। जिस दिन से बाबा मिले हमें क्या मिला? हमें पूरा जहां मिल गया। जहां कैसे मिला? कि बाबा में क्या दे रहा है? विश्व की बादशाही दे रहा है। बाबा कहते हैं कि बच्चे बाप से फिर विश्व के स्वराज्य का वर्षा पा रहे हैं। जिस विश्व की बादशाही को तुमसे कोई छीन ना सके, तुम सारे विश्व के मालिक बनते हो, वहां कोई हदें ही नहीं है। अब बाबा कितना क्लियर बता रहे हैं कि हम कौन से विश्व के मालिक बनते हैं कि वहां हद ही नहीं है कोई, जितना चाहो ले लो, इतना वहां अफा-, अपार धन होगा, हीरे जवाहरात होंगे, कितना होगा, विश्व की बादशाही। लेकिन ये विश्व की बादशाही मिलेगी कब? इस संगम पर जितना मैं पुरुषार्थ करूंगी। अगर मैं अब पुरुषार्थ कर रही हूं, पूरी पूरी श्रीमत पर चल रही हूं, रात दिन एक करके मेहनत कर रही हूं, तब मुझे विश्व की बादशाही मिलेगी। और वो विश्व की बादशाही आधा कल्प कोई नहीं छीन सकता। दुनिया में तो यहाँ कोई बन जाए बड़ा तो उसको नीचे उतारने के लिए कितने हाथ पैर मारते हैं, लेकिन वहां कोई ऐसा नहीं होगा जो एक बार बन गया बादशाह तो बनेगा बनेगा। फिर बाबा आपने फिर बताया कि एक है निराकार शिवालय, वो कहां पे है? वो निर्माण धाम, परम धाम, शांति धाम जिसको कहते हैं। और दूसरा फिर है शिव बाबा जो राजधानी स्थापन करते हैं, जो इस समय संगम पर आकर शिव बाबा हम बच्चों के साथ मिलकर राजधानी स्थापन कर रहे हैं, उनको भी शिवालय कहते हैं। बाबा ने कहा सारी सृष्टि ही शिवालय बन जाती है, क्योंकि सारी सृष्टि क्या है? सतयुगी स्वर्ग होगा जहां कोई दुख का नाम निशान नहीं होगा। तो बाबा ने कहा तो यह साकारी शिवालय सतयुग में, वह निराकार शिवालय निर्वाण धाम में। यह नोट करो, एक शिवालय कहाँ है? निर्वाण धाम में, जहां आत्माएं रहती हैं, और एक यहाँ शिवालय बन रहा है सतयुग में, जहां हम आत्माएं पाठ बजाएंगी और कितना आनंद से बजाएंगी, कितना सुख होगा। फिर बाबा ने कहा जैसे कॉलेज के बच्चे बचपन में सवेरे सवेरे उठकर अध्ययन करते हैं ना, सवेरे क्यों बैठते हैं? क्योंकि आत्मा विश्राम पाकर रिफ्रेश हो जाती है। सवेरे सवेरे इसलिए बैठते हैं क्योंकि सारा दिन के थके होते हैं, और रात को जब आत्मा विश्राम कर लेती है तो अगले दिन माइंड भी बिल्कुल बुद्धि क्लियर होती है, तो जल्दी याद होता है।
जो भी बुद्धि में होंगे या क्योंकि रिफ्रेश होंगे ना, तो कोई भी हम पाठ याद करेंगे, कोई भी लेसन याद करेंगे, कुछ भी याद करेंगे तो जल्दी याद हो जाए। तो बाबा ने भी यहाँ कहा कि एकांत में बैठ पढ़ने से धारणा अच्छी होती है, सवेरे उठने का भी बड़ा शौक होना चाहिए। तो बाबा ने कहा कोई कहते हैं हमारी ड्यूटी ऐसी है सवेरे जाना पड़ता है, तो अच्छा शाम को बैठो। बाबा ने उनके लिए कहा जो सवेरे ड्यूटी पे जाते हैं और फिर वो सवेरे की क्लास नहीं कर पाते हैं या जो है और योग नहीं कर पाते, तो उनके लिए बाबा ने कहा कि शाम को सेंटर पर आओ। शाम पे सेंटर पर आकर और अपना जो क्या है, शाम के समय बाबा कहते हैं देवता चक्कर लगाते हैं। वैसे भी कहते हैं ना संध्या के टाइम क्या होता है कि एकदम लाइट जलाते हैं तो देवताएं चक्कर लगा रहे होते हैं। तो शाम को भी बाबा नुमा शाम के लिए जो कहते हैं, नुमा शाम का योग भी बहुत ज़रूरी है। फिर बाबा ने आज मालाओं के बारे में बताया कि जो माला भी नौ रतन की बनती है। बाबा ने कहा क्रिश्चियन लोग भी क्या बाह में माला डालते हैं, क्रिश्चियन लोग भी बाह में माला डाल के कैसे जपते रहते हैं, चल फिरते रहते हैं माला को। तो बाबा ने कहा जो आठ रतन और ऊपर फूल होता है वह है मुक्ति वालों की माला, और बाकी जीवन मुक्ति अथवा प्रवृत्ति मार्ग वालों की माला में फूल के साथ युगल दाना भी जरूर होगा। अर्थ भी समझाना है। तो मालाएं कितनी बताई, दो तरह की। एक में क्या होता है, फूल होता है, हैं वो मुक्ति वालों की माला, और जो प्रवृत्ति मार्ग वालों की माला के साथ क्या होता है, युगल दाना होता है। दो होते हैं, एक जो पहले होता है और उसके बाद नीचे दो और होते हैं लाल फूल। तो फिर बाबा ने कहा जो राधे कृष्ण अलग अलग राजधानी के थे, और राधे और कृष्ण थे तो अलग अलग राजधानी के, स्वयंवर के बाद तो लक्ष्मी नारायण नाम पड़ा उनका। पहले तो कौन थे वो, राधे अलग राजधानी की थी, हैं, तो और कृष्ण अलग राजधानी का था। जब उनका स्वयंवर हुआ तो तब एक राजधानी के, और फिर उनका नाम क्या हुआ, लक्ष्मी नारायण। बाबा ने कहा कोई बचपन का चित्र नहीं दिखाते हैं उनका, बचपन में तो राधे अलग कृष्ण अलग। बाबा ने कहा सतयुग में तो किसकी स्त्री अकाले मरती नहीं है। सतयुग में किसी की भी स्त्री क्या कोई भी व्यक्ति अकाले मृत्यु नहीं मरता, सब बड़े होते हैं, पूरे डेढ़ सौ वर्ष जीते हैं, फिर कहते हैं कि अब मैं जाकर फिर बच्चा बनूंगा, मिचनू बनूंगा। बाबा ने कहा वहां सतयुग में कोई रोने की दरकार नहीं, या कलयुग में तो कोई पता ही नहीं है, कोई एक साल का बच्चा अभी पैदा हुआ और उसने शरीर छोड़ दिया, कोई दो साल का, कोई दस साल का, कोई पता नहीं, यहाँ तो अकाले मृत्यु होती है। लेकिन सतयुग में कोई अकाले मृत्यु नहीं होती, वहां कोई उपद्रव ही नहीं होगा, क्योंकि वहां माया ही नहीं है। वहां तो ना तो पांच विकार हैं, ना माया, ना कोई वहां पे उपद्रव करने वाला है, वहां सब शांति से काम होता है। फिर बाबा आपने बताया कि जो ईश, तुम ईश्वरीय बच्चों को क्या होता है, तुम ईश्वरीय बच्चों की चलन बहुत ऊंची चाहिए। अब मैं आत्मा चेक करूं हम कौन हैं, हम ईश्वरीय फैमिली के बच्चे हैं, तो हमारी चलन कैसी होनी चाहिए, ऊंची चलन होनी चाहिए। ऊंची चलन का मतलब क्या कि मैं पूरी पूरी बाबा की श्रीमत पर चल रहा हूं, मेरा बोल कैसा है, रॉयल बोल है, मैं हर एक के साथ बहुत मीठा बोलता हूं।
क्योंकि सतयुग में चलन होती ही ऊंची और रॉयल है। अगर सतयुग में जाना तो मुझे अभी से उस हिसाब से अपने आप को चलाना पड़ेगा। बाबा ने कहा यहाँ तो तुमको बकरी से शेरनी और बंदर से देवता बनाया जाता है। अब संगम पर ही आकर बाबा हमें क्या बना रहा है? जो बकरियां हैं उनको शेरनियां बना रहे हैं और जो बंदर हैं उनको देवता लायक बना रहे हैं। तो अब कितना बाबा हमें यहाँ पे कितनी शिक्षाएं दे रहे हैं। बाबा ने कहा तो हर बात में निरंकारी पना चाहिए, अहंकार नहीं होना चाहिए। अगर किसी ने कुछ कह दिया तो मैं का अहंकार ना हो। बाबा ने कहा निरंकारी पना चाहिए, अपने अका-, अहंकार को तोड़ना चाहिए। तो मैं आत्मा चेक करूं मेरे अंदर कोई अहंकार तो नहीं है, मुझे बिल्कुल अहंकार नहीं करना। बाबा ने कहा याद रखना चाहिए, जैसा कर्म हम करेंगे ना हमको देखकर दूसरे करें। तो मैं आत्मा किसी और को नहीं देखूं, सिर्फ मेरा हर कर्म एक्यूरेट होना चाहिए। जो मैं करूंगा मुझे देखकर और करें, क्योंकि मुझे बदलना है। बाबा ने कहा ना हम बदलेंगे तो जग बदलेगा, मैं बदलूंगा तो जग बदलेगा। फिर बाबा ने कहा जब तक ऊंची अवस्था नहीं बनी तो दिल पर नहीं चढ़ेंगे, तो तख्त पर कैसे बैठेंगे। अब जब तक सबसे पहले कैसी अवस्था बनानी है, अपनी अवस्था ऊंची बनानी है। जब ऊंची बनाएंगे तो बाबा के दिल पर बैठेंगे, तख्त पर बैठेंगे, नहीं तो फिर बाबा कैसे ले जाएगा। बाबा को कोई बतलाते नहीं है कि बाबा हम ऐसे विचार सागर मंथन करते हैं, तो बाबा समझते हैं कि कोई उठता ही नहीं है। अब जब तक बाबा को बताएं नहीं कि बाबा उनको कोई चिट्ठी पत्री ना लिखें या बताएं ना, शाम को अपना पूरे दिन का चार्ट ना दें, बाबा मैं सवेरे उठ के ऐसे आपको याद करता हूँ, विचार सागर मंथन करता हूँ, तो बाबा को क्या पता चलेगा। जबकि बाबा जानी जाना ना, फिर भी बाबा कहते हैं मुझे क्या पता, शायद इनका ही पार्ट है विचार सागर मंथन करने का। शिव बाबा कह रहे हैं कि लगता है ब्रह्मा बाबा का ही है विचार सागर मंथन करने का पार्ट, क्योंकि ब्रह्मा बाबा रोज सवेरे 2 बजे उठ के योग करते थे, तो वो अपना पोता मेल भी देते थे, सब कुछ बताते थे। तो बा-, शिव बाबा ने ये बोला कि उनका ही पार्ट है, मुझे और किसी का नहीं लग रहा। तो इसलिए हर बच्चे को अपना चार्ट देना चाहिए शिव बाबा को। तो मैं आत्मा कितना बाबा की याद में रह के रोज रात को बाबा को पूरे दिन का पोता मेल देती हूँ, तो मुझे पोता मेल देना है जरूर। फिर बाबा आज आपने वरदान में कहा कि बच्चे परिवर्तन करने वाले कर्म योगी भव। अब कैसे बनेंगे कर्म योगी? बाबा ने कहा त्रिकालदर्शी स्थिति द्वारा मूंझने की परिस्थितियों को मौज में परिवर्तन करने वाले कर्म योगी भव। अब बाबा ने कहा जो बच्चे त्रिकालदर्शी हैं, और कौन त्रिकालदर्शी हैं? जो बाबा के बने हैं, बाबा ने आदि मध्य अंत का राज बता दिया, संगम पर आकर सारा क्लियर कर दिया। और जो बच्चों ने त्रि-, तीनों कालों को जान लिया, त्रिकालदर्शी बन गए, वो कभी भी नहीं मूंझेंगे। उनको पता है ना, अभी क्या हो रहा है, पहले क्या हुआ और अब क्या होगा। जब तीनों कालों को बाबा ने आके हमें तीनों कालों का राज बता दिया तो उसमें कोई मूंझने की बात ही नहीं है, क्योंकि वो तीनों काल सामने बिल्कुल क्लियर है कि पहले क्या हुआ था मेरे साथ, अब क्या हो रहा और आगे क्या होगा। बाबा ने कहा जब वैसे भी देखो कहीं जाना हो, मान लो मुझे बॉम्बे जाना है यहां से, तो मुझे अगर रास्ता पता है तो मैं मंजिल तक अपने आप पहुंच जाऊंगा, किसी से पूछने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, ना मैं कहीं मूंझूंगा, क्योंकि मुझे रास्ता पता है। क्यों? क्योंकि मैं पहले भी गया हूं दसियों बार। मूंझूंगा तो वहां ना जब मुझे रास्ता पता नहीं है, मैं बार बार रास्ते में पूछूंगा, या मैं अपने आजकल तो क्या है गूगल पे डाल दिया तो उस रास्ते पे चलते जाना, और कई बार वो गूगल वाला रास्ता भी गलत दिखा देता है, लंबा दिखा देता है, कभी छोटा दिखा देता है, हैं? और जो एक बार होके आ जाता है फिर उसको बोलता है कि ये रास्ता ठीक है, तो उस पे चलते हैं। तो ऐसे ही जब मुझे मंजिल का पता है किस रास्ते पे जाना है तो मैं कोई मूंझूंगा नहीं, क्योंकि ऐसे ही बाबा ने कहा जो त्रिकालदर्शी आत्मा है ना, कभी कोई बात में सिवाय मौज के और कोई अनुभव नहीं करेंगे। जो तीनों कालों को जान गई, चाहे उनके साथ कैसी भी परिस्थिति आएगी फिर भी वो मूंझेंगे। क्यों? उनको पता है कि मुझे सब कुछ पता है और अंत में मेरी जीत होनी होनी है। बाबा कहते हैं चाहे परिस्थिति मूंझने की हो, लेकिन ब्राह्मण आत्मा उसे भी मौज में बदल देंगी। अब ब्राह्मणों को पता है ना कि अंत की विजय तो मेरी है ना, बीच में चाहे दो चार घुसे माया ने मार दिए या मेरी परिस्थिति कुछ ऐसी बन गई तो भी डरेंगे नहीं, घबराएंगे नहीं, क्योंकि उन्होंने उनको पता है हर आत्मा को कि अनगिनत बार यह पाठ बजाया ही बजाया है। जब किसी को पता चल जाए कि भगवान ने कह दिया कि बच्चे तेरी विजय निश्चित है, अब जब मैं चल रहा हूं, हार हो रही है, फिर भी मैं लग रहा है कि मैं हारने वाला हूं, लेकिन फिर भी अंदर मन में रहेगा कि भगवान ने मुझे बोला कि तू विजयी होगा। तो ऐसे ही कैसी भी परिस्थिति होगी, लेकिन मैं अंत में तो मेरी विजय है ही है, मैंने पाठ कितनी बार बजाया। बाबा ने कहा जब ये स्मृति कर्मयोगी बना देती है, ये वाली स्मृति, तो यही स्मृति कर्मयोगी बना देती है, वह हर काम मौज से करते हैं। तो फिर सारे काम कैसे होंगे? मस्ती से होंगे, मौज से होंगे, बाबा की याद से होंगे। फिर बाबा आज आपने स्लोगन में कहा सर्व का सम्मान प्राप्त करना है ना, तो हर एक को सम्मान दो। फिर बाबा ने वही बात कह दी कि मैं बदलूंगा तो जग बदलेगा। तो ऐसे ही मुझे अगर हर आत्मा का सम्मान लेना, हर एक से मुझे लगे कि सब मेरा सम्मान करें, तो उससे पहले मुझे हर आत्मा को सम्मान देना है, देना ही लेना है।
बाबा ने कई बार कहा, जो देंगे वही वापस आएगा, तो मैं जो दूंगी मुझे भी वही वापस मिलेगा। इसलिए मैं हर आत्मा का सम्मान करती हूँ, चाहे बड़े हों चाहे छोटे हों, सबका सम्मान करना है तो मुझे सम्मान ऑटोमेटिक मिलेगा। अब हम सब फरिश्ते उड़ चले विश्व ग्लोब पर। बाप दादा की किरणें मुझ पर आ रही हैं और मुझसे सारे विश्व में फैल रही हैं। सारा विश्व सतो प्रधान होता जा रहा है और मैं फरिश्ता बाबा के साथ सारे विश्व का चक्कर लगाते हुए सूक्ष्म वतन में बाबा से दृष्टि लेते हुए वरदानों से भरपूर होकर वापस इस देह रूपी मंदिर में हूँ। बाबा की किरणें मुझ पर लगातार बरस रही हैं और मुझसे चारों ओर फैल रही हैं। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।